SSC GD constable Bharti 2018 की second list आएगी या फिर नहीं? यदि आएगी तो आखिर कब तक आएगी? जी हाँ दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का। दोस्तों, इस वीडियो में आपको बताएंगे कि SSC GD constable भर्ती 2018 की क्या second list आएगी, यानी कि waiting list आएगी या फिर नहीं, और आएगी तो आखिर कब तक आएगी। यदि आप इस मेडिकल में फिट हुए बैठे हैं तो आप सभी के लिए एक सुनहरा मौका आने वाला है। जो भी अपडेट्स आई है फ्रेंड्स आपको एक एक करके बताएंगे। इसलिए गाइस आपसे मेरा विनम्र निवेदन है कि कृपया वीडियो के अंत तक बने रहना ताकि पूरी पूरी जानकारी आपको मिल सके। तो गाइस सबसे पहले आपको यहाँ पर मैं एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन दिखाना चाहता हूँ फ्रेंड्स। एसएससी की तरफ से जो अपडेट्स आई है उसके माध्यम से आपको समझाना चाहता हूँ फ्रेंड्स, प्लीज़ समझने की कोशिश कीजिएगा। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मैंने फ्रेंड्स जो 2018 में फ्रेंड्स नोटिफिकेशन की ऑफिशियल फ्रेंड्स जो 2018 में भर्ती आई थी उसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे गाइस। और उस नोटिस को मैंने खोल रखा और इसी के माध्यम से आपको समझाने वाला हूँ जो 21 सात 2018 को नोटिफिकेशन आई थी। तो यहाँ पर आपको मैं दिखाने वाला हूँ। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर आप देखिए जो आपकी टोटल वैकेंसी थी वो थी चौवन हज़ार नौ सौ तिरपन, जिसे बाद में बढ़ा करके गाइस साठ हज़ार कर दिया गया। अब यहाँ पर और भी आप देखिए फ्रेंड्स नोट सेकंड में, यहाँ पर आप देखिए नोट सेकंड में और लिखा है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर ten percent vacancies are earmarked for ex serviceman if suitable ex serviceman candidates are not available vacancy reserved for ex serviceman will be filled by non ex serviceman candidates of respective categories. तो यहाँ पर आप देख पाएंगे रेस्पेक्टिव कैटेगरीज। और यहाँ पर आपको मैं बताना चाहता हूँ इसी के माध्यम से इसका मतलब क्या है। तो देखिए फ्रेंड्स इसका मतलब ये है ten ten percent vacancies are remarked for ex serviceman. Ten percent vacancies जो है वो एक्स सर्विसमैन की रखी गई है। If suitable ex serviceman candidates are not available, यदि एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स इसमें अवेलेबल नहीं होते हैं, vacancy reserve for ex serviceman will be filled by non ex serviceman. मतलब यदि ये फ्रेंड्स कैंडिडेट्स नहीं वहाँ पर किसी कारण जैसे मेडिकली में फिट या फिर मतलब किसी भी कारणवश अगर वह वहाँ पर परसेंट वहाँ पर नहीं होते हैं, यदि वह वहाँ पर अवेलेबल नहीं होते हैं तो उसकी जगह पर नॉन एक्स सर्विसमैन को फिलअप कर दिया जाएगा। यानी कि यहाँ पर वैकेंसी बढ़ने के पूरे पूरे चांस दिखाए जा रहे हैं, यानी कि यहाँ पर वैकेंसी बढ़ेगी और waiting list लगेगी, second list लगेगी। और फ्रेंड्स यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि जो आपकी second list, जैसे यहाँ पर भी केरला वालों का भी रिजल्ट नहीं आया, और भी फ्रेंड्स जो भी अपडेट्स है यहाँ पर आपको दिखाएं। जैसे कि मैं फ्रेंड्स आपको बता दूं कि अब की यार अब की चौदह फरवरी को, अब की बार चौदह फरवरी को आप सभी से मेरा एक विनम्र निवेदन है कि कृपया यदि आप सभी लोग मेडिकल में फिट हुए बैठे हैं और यदि आप सभी का सिलेक्शन नहीं हुआ है तो गाइस आप सभी से मेरा विनम्र निवेदन है, हाथ जोड़ के निवेदन है कि चौदह फरवरी को जंतर मंतर चलने की कृपया कोशिश कीजिएगा। यदि आप सभी लोग गाइस चौदह फरवरी को जंतर मंतर चलने की कोशिश करेंगे तो हंड्रेड परसेंट मैं आपको बताऊं दोस्तों, कि जो आपकी ये waiting list है इसका वेटिंग नहीं करना पड़ेगा, इसका वेट नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि गाइस यदि आप सभी लोग मिल करके एक साथ चलेंगे, यदि आप सभी लोग साथ देंगे तो 100% गाइस में जो इसकी सेकंड लिस्ट है वो बहुत ही जल्द आ जाएगी। 2011 की ही बात कर लो, 2011 में ही फ्रेंड्स आपकी जो वैकेंसीज थी वो फ्रेंड्स पचास हज़ार थी। जितने भी मेडिकल में फिट हुए कैंडिडेट्स हैं उन सभी की सिलेक्शन कब हुआ, जब फ्रेंड्स ज्वाइनिंग की जो फाइनल रिजल्ट आया उसके बाद फ्रेंड्स पचास परसेंट वैकेंसी बढ़ाई गई, यानी पचास हज़ार वैकेंसी थी, पचास हज़ार और बढ़ाई गई, उसमें जो भी मेडिकल फिट कैंडिडेट थे उन सभी का सिलेक्शन हो गया। और जिस उसमें फ्रेंड्स वैकेंसीज अभी भी अड़तीस हज़ार से अधिक खाली पड़ी है और अभी भी उसके हाईकोर्ट में केस दो चार कैंडिडेट्स कर रहे हैं। तो मतलब इसका ये फ्रेंड्स की वैकेंसीज बढ़ने के पूरे पूरे चांस है, उसमें भी अभी आपके पद खाली हैं, इधर भी फ्रेंड्स आपके पद खाली हो सकते हैं। और जब फ्रेंड्स ज्वाइनिंग में मेडिकल के लिए पुनः होगा, मतलब कि फ्रेंड्स जब जो सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं उनका ज्वाइनिंग में पुनः मेडिकल होगा, यानी कि उनका मेडिकल जो है वो पुनः होगा जब ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाएगा। और जब ज्वाइनिंग के लिए बुलाया जाए उनका मेडिकल पुनः होगा तो उसमें भी कुछ कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिनका सिलेक्शन नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा क्योंकि वह मेडिकल में भी निकाले जा सकते हैं। तो मतलब काफ़ी वैकेंसीज खाली पड़ी हैं फ्रेंड्स, और उन सभी वैकेंसीज के आधार पर फ्रेंड्स waiting list जारी की जा सकती है, सेकंड लिस्ट जो है इसकी वो जारी की जा सकती है। लेकिन यदि आप सभी लोग फ्रेंड्स एक साथ मिलकर के, एक साथ मिलकर के कोशिश करने, करेंगे कि इसकी जो वैकेंसीज है वो जल्द से जल्द आए, यानी कि इसकी जो वैकेंसीज बढ़ने के चांस हैं वो जल्द से जल्द हों और waiting list की अब मुझे वेट नहीं बल्कि सेकंड लिस्ट जल्द से जल्द आ जाए। तो गाइस यदि आप सभी लोग इस बात से सहमत हैं कि 14 फरवरी को जंतर मंतर पर चलना चाहिए तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा कि क्या 14 फरवरी को जंतर मंतर पर चला जाए। यदि आप नहीं जाएंगे तो मैं तो ज़रूर जाऊंगा फ्रेंड्स, क्योंकि मैं अपने हक के लिए ज़रूर लड़ूंगा, क्योंकि इस वैसे ही तीन साल हो चुके हैं एसएससी की तरफ से। एसएससी ने वैसे ही मुझसे तीन साल इंतज़ार करवाई, तीन साल इंतज़ार करवाने के बाद अभी भी एसएससी को क्या फ्रेंड्स इच्छा नहीं हुई है, क्या उसका फ्रेंड्स अभी भी मकसद पूरा नहीं हुआ है कि तीन साल इंतज़ार करने के बाद भी कैंडिडेट्स अभी भी क्या इंतज़ार करें। हमें तो लगता है हम सभी के साथ अन्याय हो रहा है और अब इस अन्याय को सहन नहीं कर पाएंगे। इसलिए गाइस यदि आप सभी लोग सहमत हैं तो चौदह फरवरी को जंतर मंतर चलना चाहिए। आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा और साथ में इस वीडियो को उन सभी प्यारे दोस्तों तक शेयर कीजिएगा जिन्होंने भी फ्रेंड्स ssc gd में फॉर्म फिलअप किए थे, मेडिकल में फिट हुए थे, मेडिकल में फिट हुए के बैठे थे अपने घर पर, अपने उस वर्दी का इंतजार कर रहे थे तीन सालों से और उन का सपना वो टूट गया। तो उन सभी तक यह वीडियो शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी पता चल सके कि चौदह फरवरी को महाधरना प्रदर्शन होने वाला है जंतर मंतर पर, तो उन सभी कैंडिडेट्स तक यह जानकारी पहुंच सके और वो भी जंतर मंतर पर पहुंच सके। और आपको एक बार फिर से बताएं कि यदि आप सभी लोग साथ मिलेंगे, साथ मिलकर फ्रेंड्स कुछ बड़ा करने की कोशिश करेंगे तो hundred percent friends waiting list जो है यह वेटिंग नहीं करना पड़ेगा, जबकि इसकी जो सेकंड लिस्ट है वो बहुत ही जल्द आ जाएगी। पच्चीस मार्च को इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी होने वाला है न्यू वैकेंसीज का। उस पच्चीस मार्च के पहले ही मुझे फ्रेंड्स इसके बारे में कुछ करना होगा। यदि वो वैकेंसीज आ जाएगी तो इसके बारे में फिर कुछ नहीं कर पाएंगे, इसलिए जो भी करना है वो जल्दी करेंगे। यानी चौदह फरवरी तक हम फ्रेंड्स इसके बारे में जो भी अपडेट्स आएगी आपको तुरंत सूचना मिलेगी और चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर चलने के बारे में भी कोई अपडेट्स आएगी तो आपको तुरंत सूचना मिलेगी। साथ में SSC GD जो 2018 की waiting list के आने की बात की जा रही है, यदि इसके बारे में भी कोई अपडेट्स आती है तो सबसे पहले सूचना आपको मिलेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि तुरंत आपको सूचना मिल सके, ठीक है। और यदि आप इस बात से सहमत हैं, इस राय से सहमत हैं कि चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर चलना चाहिए, महाधरना प्रदर्शन किया जाना चाहिए, उस महाधरना प्रदर्शन में हम सभी को कुछ ना कुछ तो लाभ मिलेगा ही, वैकेंसीज बढ़ने के पूरे पूरे चांस है। और यदि आप सभी लोग इस बात से सहमत हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दीजिएगा कि क्या चौदह फरवरी को जंतर मंतर पर चला जाए या फिर नहीं। I hope आप सभी का राय यही होगा कि चला जाए। जैसे फ्रेंड्स आप अगर नहीं जाते हैं तो भी फ्रेंड्स मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर आप नहीं जाएंगे तो भी मैं जाऊंगा, हंड्रेड परसेंट आपको बता रहा हूँ, मैं जाऊँगा तो जाऊँगा, क्योंकि गाइस मैं नहीं जाऊँगा तो अब मैं अपने स्टूडेंट्स तक ऐसा अन्याय नहीं होने दूंगा। अब मैं फ्रेंड्स ऐसा नहीं करने दूंगा एसएससी को, क्योंकि वैसे ही तीन साल मैंने वेट किए हैं अपनी वर्दी के लिए, जबकि तीन साल वेट करने के बाद भी मेरे सपने को चकनाचूर कर दिया है। इसलिए अब मैं इसे सहन नहीं कर पाऊंगा। इतनी मेहनत से पढ़ाई करने के बाद भी मुझे सफलता नहीं मिलती है तो क्या करें। इसलिए यदि आप सभी लोग इस बात से सहमत हैं तो आप वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। चौदह फरवरी जंतर मंतर महाधरना प्रदर्शन से संबंधित आप अपने सभी प्यारे दोस्तों तक इस वीडियो के माध्यम से शेयर कर दीजिए, उन्हें भी अपडेट्स मिल सके कि चौदह फरवरी को महाधरना प्रदर्शन होने वाला है। और भी आपको बता दें कि SSC gd की waiting list के बारे में यानी कि second list के बारे में कोई अपडेट्स आएगी तो आपको सूचना तुरंत मिलेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ में जो बेल बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि तुरंत आपको सूचना मिल सके SSC GD constable Bharti 2018 की second list के बारे में। और सभी मेडिकल फिट का सिलेक्शन पक्का है, या इसमें आपको इसी लिखित प्रॉमिस के साथ बता रहा हूँ। यदि आप इसमें मेडिकल में फिट हुए बैठे हैं अपने घर पर तो गाइस आपको चिंता नहीं करनी है। वैसे तो चिंता फ्रेंड्स जाहिर है, क्योंकि फ्रेंड्स तीन साल से मैंने इंतजार किए अपने सुनहरे भविष्य के लिए, जबकि आज मेरी इस चिंता को फ्रेंड्स और भी बढ़ा दिया गया। यानी कि चिंता तो जाहिर है, लेकिन चिंता करने से कुछ नहीं होगा, घर पर बैठकर चिंता करने से कुछ नहीं होगा, निराशा ही मिलेगी और भी कुछ नहीं मिल सकता। इसलिए यदि आप सभी लोग साथ देंगे तो हंड्रेड परसेंट इसका हल जरूर निकलेगा, हंड्रेड परसेंट हमें सभी को न्याय मिलने वाला है यदि आप सभी लोग साथ देंगे तो। तो आप अपनी राय जरूर दीजिएगा, साथ में इसके बारे में कोई अपडेट्स आएगी तो सूचना आपको मिलेगी। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस वीडियो को सभी प्यारे दोस्तों तक शेयर कर दीजिएगा ताकि हर स्टूडेंट्स तक यह वीडियो पहुंच सके कि चौदह फरवरी को महाधरना प्रदर्शन में उन्हें भी भाग लेना है। तो गाइस आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, इस वीडियो को अपने दस दोस्तों तक शेयर जरूर कीजिएगा। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। कोई भी अपडेट्स आएगी तो सूचना आपको तुरंत मिलेगी। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बगल में बटन आएगा उसे प्रेस कर लीजिएगा ताकि तुरंत आपको सूचना मिल सके। मिलते हैं दूसरे नए वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।